सभी वक्त बात करेंगे यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड के बारे में। इस कंपनी के अंदर एक ऐसी धमाकेदार ब्रेकिंग न्यूज़ आ चुकी है जिससे इस कंपनी की तो क्वालिटी भी इम्प्रूव हो चुकी है एंड यहाँ पर शेयर होल्डर के लिए भी काफ़ी ज़बरदस्त बेनिफिट वाले अपडेट्स आ चुके हैं। और वो यहाँ पर इंडिया से नहीं दोस्तों तो यूएस से आए हैं। अमेरिका से बड़ी खबर इस कंपनी के लिए है, तो आप सभी को काफ़ी बड़े आउटपुट इस कंपनी से मिलने वाले हैं एंड ये स्टॉक बड़े धमाके भी कर कर दिखाएगा। आप यहाँ पर इसके शेयर होल्डर हो हैप्पीएस्ट माइंड के, क्या खरीदना चाहते हो तो ज़रूर अंडरस्टैंडिंग करना, जिससे आप सभी को पता चले कि इस कंपनी में आउटपुट कितने बढ़िया वाले आप सभी को मिल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो अच्छा लगे, एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं आज ही ऑफिशियल अनाउंसमेंट की गई है 7 दिसंबर 2022 को कंपनी तरफ से, और कंपनी को बड़ा अवार्ड मिला है। इसके बारे में डिटेल कंपनी ने बताया है। Happiest Mind Technology Limited has inform the exchange about press release date 7 December 2022, title Happiest Mind Technology win gold for its 2022 integrated annual report from the League of American Communication Professional, जिसे यहाँ पर एल ए सी पी नाम से यहाँ पर जाना जाता है। ये अवार्ड कंपनी को दिया गया और मैं आपको अभी इस अवार्ड के बारे में काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ कि इस अवार्ड से इस कंपनी को कितना अच्छा बेनिफिट है और एक्चुअली ये कंपनी कितने रैंक पर आती है इस अवार्ड के अंदर, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर हम पूरे डिटेल्स को अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। वर्ल्ड वाइड लेवल पर ये अवार्ड दिया जाता है आईटी कंपनीज को, और उसके अंदर हैप्पीएस्ट माइंड का नाम आना, इनको अवार्ड मिलना, ये कोई मामूली या छोटी बात नहीं है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंपनी कितना बड़ा वेटेज रखती है अपने बिजनेस स्ट्रक्चर में। आपकी क्वालिटी, आपके यहाँ पर अवार्ड्स, आपका बिजनेस स्ट्रक्चर और आपके अंदर के जो क्वालिटीज़ है उन सभी को देखकर डिसाइड होता है। एंड दोस्तों कंपनी कितनी क्वालिटी प्रेजेंट कर सकती है वो उसके अंदर के न्यूज़ वगैरह ही बताते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 100 कंपनीज के अंदर से यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड का रैंक कितना आया है, तो फिफ्टी फोर्थ नंबर का रैंक हैप्पीएस्ट माइंड को दिया गया। तो आप ये चीज़ देखकर तो बहुत अच्छे से समझ ही चुके होंगे कि हैप्पीएस्ट माइंड कितनी कमाल की कंपनी है। और ये कंपनी आपको ऐसा लगता होगा कि सर इतने अच्छे न्यूज़, इतने बेनिफिट वाले चीज़ें इस कंपनी में हो रहे हैं, बट इस स्टॉक के अंदर इम्प्रूवमेंट क्यों नहीं। तो मैं आपको बता दूं कि एक्चुअली पूरा आईटी सेक्टर ही डाउन चल रहा है। थोड़ा अच्छा रिकवरी अभी फ़िलहाल देखने को मिला है, बट अभी भी प्रेशर में है आईटी सेक्टर इन्फ्लेशन की वजह से। इसलिए आप यहाँ पर हो सके उतना क्वालिटी स्टॉक है, हम सभी को पता है, तो हमें खाली अपॉर्चुनिटी अभी दिखाई दे रही है तो उसके अंदर इन्वॉल्व होना स्टार्ट करना चाहिए। मैं कहता हूं कि आपको जैसे सूटेबल लगे उस प्राइस पर आप एंट्री लेना स्टार्ट कीजिए। कंपनी में कोई खराबी नहीं है, हम सभी जानते हैं। खाली अभी रेड निशान पर स्टॉक देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब नहीं कि कंपनी बर्बाद हो गई। कंपनी आज भी वैल्यूबल है, कल भी रहेगी और आने वाले समय में भी है। हम सभी को पता है कि इसके अंदर क्वालिटी क्या-क्या है, कंपनी ने कितने बड़े अपडेट्स लेकर आए हैं, कंपनी के मैनेजमेंट ने कितने बड़े-बड़े डिसीजंस लेकर कंपनी को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जाकर पहुंचाया है। एंड ये भी हम जानते हैं कि कंपनी के रिजल्ट, रेवेन्यू, ऑल अराउंड जितने भी फंडामेंटल जो भी पॉइंट है वो सभी गुड है, तो इसके कोई भी यहाँ पर चांसेस नहीं कि कंपनी ख़राब है, हम ऐसा कह सके बोलकर। तो आयो मुझे लगता है कि आपको ये न्यूज़ भी पता चल गई होगी। और जो निवेशक पूछ रहे थे कि सर इसमें हम यहाँ पर अभी बेचे बाद में खरीदे क्या, तो ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसके अंदर कंटिन्यू यहाँ पर कर सकते हैं। आईटी सेक्टर को ही आप ऑब्जर्व करना चाहे तो आईटी का इंडेक्स सर्च करना, निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी बहुत से स्टॉक है आईटी के, आप उनको देख सकते हैं, वो फिफ्टी टू लो के करीब है। बहुत से स्टॉक्स है, बिरला सॉफ्ट है, यहाँ पर आपको ऐसे चुनिंदा मैं स्टॉक बता सकता हूँ जिनके अंदर बहुत बड़ा करेक्शन है, आप उनके अंदर भी दाव लगाने के बारे में सोच सकते हैं। देखिए आपको ये देखकर और समझकर निवेश करना चाहिए, जो डिस्काउंट में मिल रहा है उस पर दाव लगाना अभी कभी भी फ़ायदेमंद रहेगा, जो अप ट्रेंड टॉप लेवल पर बैठा है उसके अंदर नहीं। थैंक यू सो मच दोस्तों।